स्वागत है भाई एक और शानदार वीडियो में। एंड ये जो की आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये बिलोंग करती है इस प्रोडक्ट को मारुति सुजुकी XL6 हमारे सामने खड़ी है। टॉप वेरिएंट ये खड़ा है अल्फा प्लस पेट्रोल के अंदर। टोटल तीन वेरिएंट गाड़ी के साथ आते हैं। फर्स्ट जो है बेस वेरिएंट आपका जीटा आता है, देन अल्फा आता है, देन आपका अल्फा प्लस आता है। पेट्रोल एंड सीएनजी दोनों में गाड़ी अवेलेबल है, बट सीएनजी में आपको सिर्फ बेस वेरिएंट मिलेगा जीटा, उससे ऊपर वाले वेरिएंट्स आपको सिर्फ पेट्रोल में मिलते हैं। एंड XL6 भाई आपकी गाड़ी है। सिक्स का यहाँ पर मतलब है आपको सिक्स सीटर मिलती है। अगर आप सेवन सीटर लेना चाहते हैं तो आप अर्टिगा वगैरह या फिर किसी और गाड़ी पे जा सकते हैं, बट आपको कंफर्ट चाहिए एक्स्ट्रा। एंड भाई नेक्सा में सारी गाड़ियाँ प्रीमियम है और ये भी गाड़ी आपकी प्रीमियम है सिक्स सीटर के अंदर, XL6 ये इसका नाम है भाई। तो सारी चीज़ें वीडियो में कवर करेंगे, क्या कुछ फीचर है, क्या कुछ माइलेज है, क्या कुछ प्राइस रेंज इस गाड़ी की है, तो सारी चीज़ें वीडियो में कवर करेंगे। वीडियो के एंड तक बने रहो। फ्रंट लुक से स्टार्ट करते हैं भाई। कुछ इस तरीके की फ्रंट लुक आती है, ज़बरदस्त गाड़ी देखने में लगती है। एंड ब्लैक कलर में आपके सामने खड़ी है, माफिया कलर बोलते हैं, आजकल बहुत डिमांड में है भाई ये कलर। एंड हेडलैम्प्स की बात करें तो इधर आपको फुल एलईडी हेडलैम्प्स यहाँ पर मिलते हैं, एलईडी डीआरएल यहाँ पर हो गए एंड टर्न इंडिकेटर आपको इधर मिल जाता है। एंड ये रेडिएटर ग्रिल अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको मैट फिनिश मिलती है एंड इसके चारों साइड आपको क्रोम का टच देखने को मिलेगा। सेंटर में आपको सुजुकी का लोगो मिल गया एंड फ्रंट पार्किंग कैमरा यहाँ पर आ जाता है, 360 कैमरा गाड़ी के अंदर आता है इस वेरिएंट के अंदर। एंड फॉग लैम्प्स की बात करें तो फुल्ली एलईडी आपको फॉग लैम्प मिलते हैं यहाँ पर। एंड ये भाई आपको फ्रंट स्किड प्लेट मिलती है ग्रे कलर की। एंड अब बात करें इंजन वगैरह की तो 1.5 लीटर नेचुरल एस्पिरेटेड इंजन के साथ गाड़ी आती है जो आपको पावर डिलीवर करता है 113 bhp की एंड टॉर्क प्रोड्यूस करता है 136 न्यूटन मीटर का। ये पेट्रोल की है। अगर आप सीएनजी पे जाते हैं तो भाई ये आपको टॉर्क डिलीवर करेगा 121 न्यूटन मीटर का। एंड बात करते हैं साइड प्रोफाइल की। एंड ये भाई कुछ इस तरीके की साइड प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। अगर यहाँ आप टायर साइज़ देखेंगे तो डायमंड कट अलॉय के साथ आपको टायर साइज़ मिलता है आर सिक्सटीन का। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक्स मिलती है, रियर में आपको मिल जाती है ड्रम। व्हील आर्च क्लाइडिंग यहाँ पर आ जाती है एंड साइड क्लाइडिंग भी आपको देखने को मिलेगी। एंड रनिंग बोर्ड पर अगेन आपको ग्रे कलर की क्लाइडिंग देखने को मिल जाएगी। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस ये गाड़ी आपको ऑफर करती है। ORVM आपको बॉडी कलर्ड मिलते हैं with LED turn indicator and 360 camera भाई इधर आपको मिल जाता है। डोर हैंडल्स की बात करें तो क्रोम में आपको डोर हैंडल मिलते हैं and request sensor driver and co driver दोनों ही साइड देखने को आपको मिल जाएगा। टॉप पर आपको मिलती है सिल्वर कलर की रूफ रेल। एंड बात करते हैं रियर प्रोफाइल की। एंड ये कुछ इस तरीके की रियर प्रोफाइल आती है अपनी पूरी गाड़ी की। इधर आपको XL6 की बैजिंग मिल जाएगी, एलईडी टेल लैंप्स आपको मिलते हैं, turn indicator, reverse fog lamp and ये क्रोम का टच आपको मिल जाता है पूरे टेल गेट पे भाई, प्रीमियम लगता है देखने में। सुजुकी का लोगो आ गया, defogger, wiper, washer, high mounted stop lamp आपको मिलता है, इंटीग्रेटेड स्पॉइलर हो गया एंड टॉप पर आपको मिलता है ग्लॉसी फिनिश के साथ शार्क फिन एंटीना।
रिवर्स पार्किंग कैमरा इधर आ जाता है, स्मार्ट हाइब्रिड की बैजिंग मिल गई। चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आपको मिलते हैं, रिफ्लेक्टर आपको मिलते हैं नीचे दोनों ही साइड एंड ये रियर स्किड प्लेट आपको मिल गई। स्पेयर व्हील जो है आपका नीचे माउंटेड है। एंड अब बात करते हैं बूट स्पेस की, तो भाई रिक्वेस्ट सेंसर आपको मिलता है एंड जैसे ही आप ये ओपन करते हैं कुछ इतना आपको बूट स्पेस मिलता है। 209 लीटर का ये बूट स्पेस है। एंड इन इमरजेंसी अगर आपको और भी ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो तो आप अपनी सीट को फोल्ड कर सकते हैं 50-50 अपनी नीड के हिसाब से। ये ये भाई कुछ सेकंड रो वाली सीट काफ़ी पीछे कर रखी है, अदरवाइज ये पूरी फ्लैट हो जाती है दोनों ही सीट एंड बूट स्पेस आपका बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। एंड आप चलते हैं गाड़ी के अंदर, अंदर आपको क्या कुछ फीचर ऑफर करती है वो दिखा देता हूँ। एंड ये इंटीरियर आप देखो यार, पूरा आपको ब्लैक इंटीरियर देखने को मिलता है। डैशबोर्ड वगैरह आप देखते हैं, बस आपको वुड फिनिश यहाँ पर मिल जाती है डैशबोर्ड पर, अदरवाइज पूरा आपको ब्लैक आउट इंटीरियर देखने को मिलता है। एंड डोर्स वगैरह आप देखेंगे तो अगेन आपको पूरे ब्लैक डोर मिलेंगे। Wood finish and silver touch आपको यहाँ पर मिल जाता है। एंड सॉफ्ट टच का यूज़ यहाँ पर है, सिर्फ ये वाला पार्ट जो है आपका ये सॉफ्ट टच है, अदरवाइज ये आपका प्योर प्लास्टिक है, सिर्फ इतने पार्ट पर सॉफ्ट टच का यूज़ किया है। डोर लॉक क्रोम के साथ आगे ऑल पावर विंडोज़ आपको मिलती है। Driver window one shot down है। O R V M electric adjustable के साथ फोल्डेबल आपको मिलते हैं। एंड करीब भाई एक लीटर की बोतल से भी बड़ी बोतल आप यहाँ पर रख सकते हैं, कुछ इतना स्पेस आपको मिलता है, ज़बरदस्त स्पेस आपको मिलेगा बोतल के लिए। डायरी वगैरह आप यहाँ पर रख सकते हैं। एंड चारों ही डोर्स में आपको स्पीकर वगैरह मिल जाते हैं विद ट्विटर। टॉप वेरिएंट है भाई, तो ये तो ऑब्वियसली आपको मिलेंगे ही। एंड अब बात करें सीट्स वगैरह की, तो सीट आप देख लो भाई, फुल्ली लेदर रैप सीट्स आपको मिलती हैं एंड वेंटिलेटेड फंक्शन के साथ है। ड्राइवर एंड को ड्राइवर दोनों ही सीट आपको वेंटिलेटेड मिलती हैं। सिक्स वे हाइट एडजस्टेबल है मैनुअली, बार बार आपको पंप करना होगा कुछ इस तरीके से एंड अप डाउन आप एडजस्ट कर सकते हैं। Driver and co driver headrest आपको हाइट एडजस्टेबल देखने को मिलते हैं। एंड अब बैठते हैं गाड़ी के अंदर, तो स्टेयरिंग व्हील आप देखकर फ्लैट बॉटम स्टेयरिंग व्हील मिलता है, लेदर रैप स्टेयरिंग व्हील है एंड इधर भी आपको सिल्वर का यूज़ देखने को मिलेगा। लेफ्ट में आपको मिलते हैं मल्टीमीडिया के कंट्रोल, राइट में आपको मिल जाते हैं क्रूज कंट्रोल। एंड इधर आप देखेंगे तो भाई पुश स्टार्ट बटन इधर हो गया, आइडल स्टार्ट स्टॉप हो गया, 360 कैमरा हो गया आपका, वो व्यू का बटन आपको इधर मिलता है, ट्रैक्शन कंट्रोल, लाइट लेवलर हो जाता है। एंड अब बात करते हैं इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो ये आप इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख लो भाई, इग्निशन कर देते हैं ऑन एंड ये कुछ इस तरीके का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है। लेफ्ट में आपको टैकोमीटर मिल गया एनालॉग एंड राइट में आपको मिलता है स्पीडोमीटर एंड फ्यूल गेज जो है वो भी आपको एनालॉग देखने को मिलता है, जो आपको एग्जैक्ट फ्यूल दिखाता है भाई, डिजिटल जो है ना वो उतना एग्जैक्ट नहीं दिखा पाता। एंड ये सेंटर में आपको 3.5 इंचेस का डिजिटल मिलता है डिस्प्ले, जिधर आपका भाई 27 डिग्री टेम्परेचर है, टाइम है, फ्यूल एफिशिएंसी है भाई, कितने किलोमीटर वगैरह की एवरेज दे रही है, रेंज वगैरह है, ट्रिप वगैरह है, ये कुछ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर शो करता है।
एंड सेंटर में आप देखेंगे तो सेवन इंचज़ का Apple CarPlay Android Auto infotainment system मिलता है। टच स्क्रीन, टच का रिस्पॉन्स मैं आपको दिखा दूँ, कुछ इस तरीके का है टच का रिस्पॉन्स। ये पेयर डिवाइस ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के साथ आता है, पेयर कर सकते हैं। एंड रिवर्स कैमरे की क्वालिटी साथ के साथ चेक कर लेते हैं भाई। रिवर्स गियर मैं एंगेज कर देता हूँ एंड ये भाई कुछ इस तरीके का रिवर्स कैमरे की क्वालिटी है, गाइडलाइंस के साथ आता है। एंड ये 360 कैमरे का व्यू हो गया, तो ठीक ठाक है भाई, कोई दिक्कत नहीं लगी मेरे को इसके अंदर। एंड हज़ार्ड बटन यहाँ पर हो गया। एसी आपको फुल्ली ऑटोमेटिक मिलता है क्लाइमेट कंट्रोल के साथ। सिंगल जोन आपको मिलेगा, ड्यूअल जोन नहीं है। इधर आप देखते हैं तो आपको 12 वोल्ट का सॉकेट यहाँ पर मिल जाता है। वेंटिलेटेड सीट के लिए इधर आपको कंट्रोल मिलते हैं भाई। एंड ये तीन आपको फैन स्पीड मिलती है, ड्राइवर एंड को ड्राइवर दोनों ही। यूएसबी पोर्ट आपको मिल जाता है। एंड इधर आपको कुछ स्पेस मिलता है फ़ोन वगैरह रखने के लिए। एंड इधर आपको मिलते हैं टू कप होल्डर्स एंड इनके अंदर जो है एसी का फ्लो आता है। अगर आप कोल्ड ड्रिंक वगैरह रखते हो तो वो भाई आपकी डेफिनेटली ठंडी रहने वाली है। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ यहाँ पर दी है यार इस गाड़ी के अंदर। एंड ये आपको सेम अर्टिगा में भी देखने को मिलती है। तो ये चीज़ मेरे को यार ज़बरदस्त लगती है मारुति की। फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ गाड़ी खड़ी है, ऑटोमेटिक का ऑप्शन भी आता है, आप ऑटोमेटिक पे भी जा सकते हैं। करीब आपको एक लाख रुपए कॉस्टली पड़ने वाली है। Manual hand brake and sliding function के साथ एक आपको सेंटर में मिलता है आर्मरेस्ट सॉफ्ट टच के साथ। एंड ये ओपनेबल है, स्पेस वगैरह तो इसमें ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा, वॉलेट वगैरह कॉइन वगैरह ऐसा कुछ सामान यहाँ पर रख सकते हैं। एंड डैशबोर्ड आप देखो यार अगेन ये आपको मैट फिनिश के अंदर ब्लैक मिल गया, यहाँ पर आपको वुड फिनिश मिल जाती है, सिल्वर टच यहाँ पर मिल जाता है। एंड ये नीचे अगेन आपको मैट फिनिश मिल गया। टॉप पर आप देखोगे तो मैनुअल डिमिंग फंक्शन के साथ आपको मिलता है I R V M, sunglass holder यहाँ पर मिल जाता है। एंड दो आपको मिलते हैं रीडिंग लैंप, कुछ इस तरीके से ऑन होते हैं। एंड ये आप भाई ऑटोमेटिक इसको आप कर सकते हैं। एंड अब बात करते हैं ग्लव बॉक्स की, तो ये आप देख लो यार कुछ मैनुअल्स यहाँ पर रखे हैं, सर्विस बुक वगैरह है, फर्स्ट एड किट है। कुछ इतना बड़ा आपको ग्लव बॉक्स मिलता है, ठीक ठाक आपको ग्लव बॉक्स है, उतना ज़्यादा तो स्पेशियस नहीं है बट कोई इशू नहीं है भाई, काफ़ी अच्छा ग्लव बॉक्स यहाँ पर मिलता है। एंड अब चलते हैं भाई रियर वाली सीट पे सेकंड रो के अंदर, बट उससे पहले हम अपनी ड्राइवर सीट को कर लेते हैं अपनी हाइट अकॉर्डिंग एडजस्ट। एंड ये आगे भाई अभी हम सेकंड रो के अंदर डोर्स वगैरह आप देखते हैं, अगेन यहाँ पर आपको सॉफ्ट टच देखने को मिल जाएगा ये वाला पार्ट, बाकी प्योर प्लास्टिक है। हाफ लीटर की बोतल यहाँ रख पाएंगे, इवन एक लीटर की भी आप रख पाएंगे, कुछ इतना स्पेस है। स्पीकर वगैरह आपको मिल जाते हैं। एंड अब बात करते हैं भाई सीट की, तो सीट आप देख लो यार, कैप्टन सीट आपको मिलती है with separate arm rest, headrest आपको मिल जाते हैं, height adjustable, leather wrap seats हैं। एंड रैक लाइन मिलती है राइट हैंड में। मेरे भाई फ़ोन है, मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ तो बाद में मैं आपको दिखा नहीं पाऊंगा, यहाँ से आप इसको ऐसे आगे पीछे कर सकते हैं। एंड अब बैठते हैं सीट पे, बात कर लेते हैं स्पेस वगैरह की। तो नी रूम यार आप देखो करीब इतना आपको नी रूम मिलता है, सेवन सीटर गाड़ी है। एंड ये सीट हमने कुछ आगे की हुई है, आगे पीछे भी आप कर सकते हो कुछ इस तरीके से। ये अभी हमने फुल पीछे की हुई है, तब हमें कुछ इतना स्पेस मिल रहा है भाई। इस तरीके से हाथ ओपन करने के बाद यहाँ इतनी जगह बच रही है। अगर इसको आप थोड़ा सा सेंटर में रखते हैं, ये ठीक है, तो आपको कुछ इतना स्पेस मिलता है। तो भाई ये तो हो गया आपका स्पेस। आर्मरेस्ट मैंने आपको दिखाया, सेपरेट आर्मरेस्ट है। एंड भाई कंफर्ट की क्या ही बात करें, कैप्टन सीट्स की, रेकलाइन सीट वैसे है भाई, एकदम ज़बरदस्त कंफर्ट आपको ऑफर होता है।
रियर एसी वेंट आपको इधर मिलते हैं, चार एसी वेंट मिल गए, फ़ैन कंट्रोल यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। एंड ये चार इसलिए दिए हैं क्योंकि थर्ड रो के लिए भी यही इफेक्टिव होने वाले हैं। थर्ड रो में आपको एसी वेंट नहीं मिलते हैं। एंड अब बात करते हैं भाई हेडरूम की, हेडरूम कितना मिलता है। तो ये आप देखो भाई हेडरूम तो इतना आपको हेडरूम इस गाड़ी के अंदर मिलता है, कुछ इस तरीके से हाथ ओपन करना पड़ रहा है, ज़बरदस्त हेडरूम गाड़ी आपको ऑफर करती है। एंड अब चलते हैं भाई थर्ड रो के अंदर। थर्ड रो में आपको क्या कुछ स्पेस मिल रहा है वो मैं आपको दिखा दूं। एंड कैप्टन सीट है तो ये फोल्ड होने वाले नहीं है, आपको यहीं से थर्ड रो में एंट्री लेनी होगी। एंड भाई थर्ड रो में अभी हम आ गए हैं।
तो ये आप नी रूम देखो, करीब चार उंगलियों की यहाँ पर जगह है, कुछ इतना आपको नी रूम मिलता है। कप होल्डर आपको मिल जाते हैं दोनों ही साइड एंड एक आपको मिलता है 12 वोल्ट का सॉकेट फ़ोन वगैरह चार्ज करने के लिए। रियर वाले हेडरेस्ट भी आपको हाइट एडजस्टेबल मिलते हैं। एंड ये सीट जो है भाई ये भी आपकी रखलाइन है, आप यहाँ से ये कुछ इस तरीके से आप इनको आगे पीछे कर सकते हैं। ये तो इतनी ये आपकी पीछे होती है एंड ये ऑलमोस्ट हमने पीछे की हुई है, ये भाई ये फुल्ली हमने पीछे की हुई है, इतनी रिक्लाइन आपकी सीट हो पाती है। एंड भाई कोई स्पेस वगैरह की तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं लगी, दो लोग तो इजीली बैठ ही सकते हैं। अगर मैं पूरा साइड हो जाऊँ ना तो इतनी जगह बचती है भाई, ये सीट इतनी बची हुई है एंड इतना <laughs> इस पर बंदा आ जाएगा तो मेरी तरह के तो तीन लोग बैठ पाएंगे, बाकी सीट तो आपकी दो लोगों के लिए है। सेंटर में एक आपको रीडिंग लैंप मिल जाता है। एंड अब बात करते हैं हेडरूम वगैरह की, तो हेडरूम मैं आपको दिखा दूँ थर्ड रो में क्या हेडरूम है। एंड ये देख लो भाई इतना आपको थर्ड रो के अंदर हेडरूम मिल रहा है, तो ये भी काफ़ी ज़बरदस्त है यार। थर्ड रो के अंदर काफ़ी अच्छा खासा आपको हेडरूम मिल रहा है। एंड नी रूम वगैरह की तो कोई दिक्कत है ही नहीं, तो थर्ड रो में यार काफ़ी अच्छा खासा कंफर्ट ये गाड़ी आपको ऑफर करती है। किसी तरीके की यार मेरे को कोई कमी नहीं लगी। जैसा थर्ड रो होता है, चाइल्ड सीट होती है, चाइल्ड वाली फील मेरे को नहीं आई भाई। मेरी हाइट जो है 5.6 है एंड 6 फीट का बंदा भी बैठता है तो भाई वो भी इजीली बैठ पाएगा, कोई इशू मेरे को नहीं लगा इसके अंदर यार।
तो यार ये थी अपने सामने मारुति की XL6 top variant alpha plus petrol के अंदर मैनुअल गाड़ी खड़ी है। एंड भाई बात करें गाड़ी की प्राइसिंग वगैरह की तो 13.21 लाख एक्स शोरूम कॉस्ट करता है ये वाला वेरिएंट मैनुअल के अंदर। माइलेज वगैरह की बात की जाए तो पेट्रोल में जो एआरआई क्लेम करती है 20.32 की करती है। एंड सीएनजी में अगर आप जाते हैं बेस वेरिएंट आपको मिलेगा जीटा, वो आपको सीएनजी में माइलेज निकाल के देगा। एआरआई जो क्लेम करती है 26.28 की एआरआई माइलेज क्लेम करती है। एंड जो भाई अभी हम वीडियो शूट कर रहे हैं पलवल ऑटो नेशन के अंदर वीडियो शूट कर रहे हैं। अगर आपकी और कोई क्वेरी हो, आप गाड़ी लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पर विजिट कर सकते हैं भाई। वेल बिहेवियर बंदे यहाँ पर नेक्सा वालों ने रखे हुए हैं, किसी तरीके का कोई इशू नहीं है। बाकी आपको गाड़ी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। एंड वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को यार लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you.